तो गाई जो तुम लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो वो कोई न्यू टाउनल नहीं बलकि एक टाउनल की स्किन है तो गाई जब से class of cleanse ने चाना वालों के लिए अलग सर्वर बनाया है तब से class of cleanse उस सर्वर में न जाने भाई क्या-क्या एड किये जा रहा है कभी भाई लेजेंडरी से भी O.P.E. स्किन्स एड कर देते हैं तो कभी new legendary scenarios भी एड कभी बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही डेकोरेशन्स एड भाई इन सारी चीजों को देखकर मेरा तो मन कर रहा है कि बाई चाना सिफ्ट हो जाओ बस हवा निकल गई लेकिन भाई इनसे भी इनका मन नहीं भरा तो इन्होंने Pats की skins को भी introduce कर दिया है एंड साथ भाई टाउनल की skin को भी इस सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं अंधा हूँ एंड यह रही कुछ Pats की skin जो तुम अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो एंड यह रही कुछ Town Halls की skin जो कि भाई बहुत ही ज़्यादा खतरनाक सी लग रही है यहां तक तो ठीक ही था लेकिन इन्होंने एक और इंट्रेस्टिंग चीज एड़ कर दी है वो है भाई Town Halls की skin का इंट्रो जो कि तुम लोग स्क्रीन पर देख सकते हो एंड भाई कितना खतरनाक सा इंट्रो देख रहा है इस Town Halls की skin का एंड टाउनल की skins के इंट्रो के साथ उन्होंने sceneries के इंट्रो को भी एड़ कर दिया है जैसे यहाँ पर तुम लोग देख सकते हैं उनका जो recent scenery आया है वो Cyber City के उपर है एंड उसका जो intro तुम लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहो भाई कितना खतरनाक सा लग रहा है एंड भाई इस scenery का intro लगबग 2 मिनिट का है तो यह पूरा intro तो मैं इस वीडियो में नहीं दिखा सकता क्योंकि भाई वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी तो भाई तुम लोगों को यह intro देखना है तो भाई मेरे Twitter अकाउंट पर देख सकते हो या Discord पर जाके चेक आउट कर लेना अब तुम लोग बताना भाई यह सारी चीज़े अपने ग्लोबल सर्वर में आनी चाहिए या नही या कि चाहिना सर्वर में है तो भाई ठीक ही है तो तुम्हारे कमेंट्स का रहेगा बहुत ज़्यादा इंतजार अब वीडियो अच्छी लागे होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर ही बैले तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बाजो वाला बैल एकन हिट कर देना